तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपीएससी टॉपर रही Divya Tanwar के बारे में, जिन्होंने एक साल की तैयारी में जो है यूपीएससी में जो है पहले प्रयास में तो क्रैक किया और साथ ही हिंदी माध्यम से 438 रैंक भी लाया, ठीक है। तो उनकी पूरी Book list के बारे में बात करेंगे आज, ठीक है। तो वीडियो में बने रहना, ठीक है। पहला हम बात करेंगे हिस्ट्री के बारे में, दिव्या मैम के बारे में। तो उन्होंने जो है ओल्ड एनसीईआरटी यानी कि ओल्ड एनसीईआरटी 6 से लेकर के 12 तक उन्होंने प्रिपेयर किया, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे, अ, उनके एडवांस बुक के बारे में हिस्ट्री में। तो स्पेक्ट्रम एक आती है बुक, उसको पढ़िएगा, और स्वतंत्रता भारत की जो एक आती है बिपिन चंद्र, आप उसे पढ़िएगा, ठीक है। ये हुआ हिस्ट्री का पूरा जो है उनका strategy. Now next आते हैं हम पॉलिटी में, जो बहुत इंपॉर्टेंट उन्होंने बताया है। पहले तो आप 9 से लेकर के 12 तक की एनसीईआरटी को पढ़िए, जिससे आपका बेस मजबूत होगा। उसके बाद आप एम लक्ष्मीकांत सर की किताब को कम से कम आप 10 बार जो है आप कम से कम रिवीजन कीजिए। रिवीजन करने के बाद आप मेंस, एक मेंस 360 करके आता है, उसका आप टेस्ट सीरीज लगाइए। साथ ही आप दृष्टि आईएएस के डेली करंट जो न्यूज आते हैं यूट्यूब चैनल पे, उसको डेली एनालिसिस कीजिए, ठीक है। ये हो गया आपका, ठीक है। उसके बाद हम सेकंड आते, थर्ड आते हैं ज्योग्राफी में, ठीक है। तो ज्योग्राफी में उन्होंने इलेवन और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी को मस्ट बताया है कि इसको पढ़ना ही पढ़ना है। साथ ही उन्होंने जीसी लियोंग सर की बुक को जो है पढ़ने को कहा है, ठीक है। और ऐसे माजिद हुसैन सर को भी कहा है, लेकिन जीसी लियोंग पतली है, छोटी भी है और इसको आसानी से पढ़ के आप कर सकते हैं यदि आपने इलेवन ट्वेल्थ एनसीईआरटी पढ़ लिया, ठीक है ना। उसके हम बात करेंगे इकोनॉमिक्स को, ठीक है। तो इकोनॉमिक्स के बारे में देखिए उन्होंने 3 बुक का नाम लिया है, एक मुरनल सर के वीडियो हो गया, एक रमेश सिंह हो गया और एक संजीव सर हो गया। लेकिन उन्होंने रमेश सिंह को जो है लेंदी बताया है, तो उन्होंने कहा है कि मुरनल सर के कुछ वीडियो और संजीव वर्मा के जो किताब होते हैं उससे उन्होंने जो है अपना पूरा इकोनॉमिक्स पढ़ा। साथ ही उन्होंने मेंस 365 का जो है टेस्ट सीरीज लगाया और इसको बहुत इंपॉर्टेंट कहा, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर के बारे में उन्होंने कुछ ऐसे तो खास नहीं कहा है, लेकिन आर्ट एंड कल्चर के लिए नितिन सिंघानिया सर की किताब को आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। और एनवायरमेंट में हम बात करें तो उन्होंने शंकर आईएएस को प्रेफर किया है। शंकर आईएएस जो कि English medium में है और उसका लैंग्वेज, अ, आसान है, तो आप उसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। और एक मधुकर कोटवे सर की यूट्यूब में जो है फ्री लेक्चर है, उसको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये एनवायरमेंट के लिए हो गया। उसके बाद हम एथिक्स में आते हैं। तो एथिक्स में उन्होंने लेक्सिकॉन सर की जो है किताब को कहा है पढ़ने के लिए। उसके बाद टेस्ट सीरीज इसका जो है मस्ट है लगाने के लिए कहा है डेली इसको पढ़ने के बाद लेक्सिकॉन को, ठीक है। साइंस एंड टेक के लिए उन्होंने जो है न्यूज़पेपर पढ़ा, ठीक है, आ, द हिंदू को पढ़ा, द हिंदू पढ़ा और दैनिक जागरण को पढ़ा हिंदी के लिए, ठीक है। तो द हिंदू तो आपको पढ़ना ही होगा क्योंकि इतने बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो थोड़ा सा तो इंग्लिश का नॉलेज आपको होना ही चाहिए। हिंदी उनका ऑप्शनल था, तो हिंदी ऑप्शनल के उन्होंने विकास सर के जो है नोट्स को पढ़ा अच्छे से, है ना। तो विकास सर के आप जिनका हिंदी ऑप्शनल है वो विकास सर के नोट्स को देख लेंगे, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट निबंध में आते हैं, यानी कि ऐसे के लिए। ऐसे के लिए उन्होंने बताया है दृष्टि आईएएस के जो नोट्स होते हैं उनका जो है ऐसे बताया है कि आप दृष्टि आईएएस के नोट्स से ऐसे को कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद निशांत जर सर, निशांत जैन सर जिनका इलेवेंथ रैंक था हिंदी माध्यम से, उनकी जो है एक ऐसे के लिए निशांत जैन सर की किताब को पढ़ने के लिए कहा है।
उसके बाद हम सोसाइटी में आएंगे तो सोसाइटी में उन्होंने कहा है कि न्यूज़पेपर को पढ़िए, सोसाइटी के लिए जो इंपॉर्टेंट है उसको एक नोट्स में बना के रखिए, ठीक है। और विजन आईएएस के जो है नोट्स को पढ़िए सोसाइटी के लिए। तो ये सभी इंपॉर्टेंट है। और प्रीलिम्स के लिए कहा है उन्होंने कि आप इसी को पढ़िए और लास्ट जब आपका 90 डेज बचे तो आप प्रीलिम्स के लिए प्रिपेयर कीजिए, ठीक है। तो मेंस का ये पूरा स्ट्रेटेजी था, यूपीएससी का ये पूरा स्ट्रेटेजी था। तो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही तो एक लाइक, सब्सक्राइब एंड अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर जरूर कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने पढ़ाई को कंटिन्यू रखें।